नमस्कार साथियों एक बार फिर से मैं आरजी आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चेनल स्मार्ट स्टडी वित आरजी में साथियों आज हम चर्चा करेंगे राजस्तान के इतियास में इतियासकारों के मध्ये चर्चित रहे एक विवादित प्रश्ण मिवाड की राजकुमारी कृष्णा कुमारी विवाद के विशय में हम चर्चा करेंगे कि क्यों एक राजपुत राजकुमारी को दो राजवनसों के संगर्स के बीच अपने प्राण गवाने पड़े हम ये भी चर्चा करेंगे कि गिंगोली का युद्ध और इसके परिनाम क्या थे हम चर्चा करेंगे इस प्रकण से समन्दिद चार प्रमुक पात्रों को साथ ही हम चर्चा करेंगे पिंडारी सरदार अमीर खाप पिंडारी की जिनके कहने पर राजकुमारी कृष्णा कुमारी को जहर दिया गया तो आईए सबसे पहले मैं इस प्रकंड की प्रमुक पात्रों के विशे में आपको जानकारे देना चाहूंगा ये हैं मिवाड के महरणा भीम सिंग जी इनकी पुत्री थी कृष्णा कुमारी ये हैं राजकुमारी, कृष्णा कुमारी जिनके कारण गिंगोली का युद्ध लड़ा गया काफी लोगों ने अपनी जान दी और इतियास में एक विवाद का प्रशन रहा ये हैं मारवाड के राठूर सासक भीम सिंग जी जिनके साथ राजकुमारी जी की श्यादी फिक्स हुई थी ये हैं जैपुर के कच्छावा सासक जगत सिंग प्रथम जिनके साथ दुब्बारा राजकुमारी जी की श्यादी फिक्स हुई थी ये हैं मारवाड के नए सासक मान सिंग राठूर जिन्होंने आपति की थी कृष्णा कुमारी जी की लगन पत्रिका जैपुर भीजने को लेकर ये हैं पिंडारी सरदार अमीर्खा की शेना ये उनका कैंप है और ये हैं अमीर्खा पिंडारी नवाब ओफ टॉंप ये हैं अजीत सिंग चूडावत जो मारणा भीम सिंग जी के विश्वस्त सैनिक थे और जिनकी सुझाव के आधार पे राजकुमारी जी ने अपने प्राणों के आहुती दी तो आईए साथियों जानते हैं कृष्णा कुमारी विवाद क्या था बात है 1807 की मेवाड के महरणा भीम सिंग जी ने अपने अत्यंत सू कुमारी राजकुमारी कृष्णा कुमारी का विवाद मारवाड के राठोड सासत भीम सिंग जी के साथ तै किया था दुरुभागी देखे, विवाप्रस्ताव के कुछी दिन बाद राठोड सासक भीमसीमची की मृत्य हो जाती है तभी माराना मेवार ने अपनी पुत्री की लगन पत्री का जयवपूर के कच्छावा सासक जगत सिंग दुत्य के हां भिजवाई दुरुभागी लगन पत्री का मारवाड से जपुरुष्तानांत्रित होने पर मारवाड के नए सासक और दिवंगत राजा भीम सिंग जी के छोटे भाई राठोड मान सिंग जी ने इसका विरुध दर्ज करवाया उनका तरक था कि राजकुमरी जी का विवा मारवाड के लाजवन्स के साथ तैह हुआ है अत्य ये शादी मारवाड में होनी चाहिए और मांसिंग जी ने जगसिंग को कहलबेजा कि राजकुमरी जी की साधी चुकि मारवाड में पूर्वी ही तैह हो चुकी थी है तैह उनकी डोली उठेगी तो केवल और केवल मारवाड के लिए अनिताल लाशे बिज जाएंगे और पहली लास उसकी होगी जिसकी सिर पर शेहरा होगा ध्यान दे सात्यों दोनों राजवन्सों में तलवारे खिज गई और ठारा सो साथ में वर्तमान नागोर जिले की परवस्तर तैसील में इस्तेत युद मैदान गिंगोली ने जैपुर के कच्छवाहा और मारवाड के राठोडों के मद्दे भेंग कर युद वा काफी लोग हताहत हुई काफी घायल हुई परंतु युद का कोई स्पस्ट परिणाम नहीं निकला था तभी द्रश्य में परदारपन होता है टोक के नवाब पिंडारी सरदार अमीर खाप पिंडारी का उन्हें मद्द्यस्ता हेतु बुलाए गया पिंडारी की धन के प्रति भूख उस समय जग जही रखी फिर भी मद्द्यस्ता हेतु इस प्रकार के वीक्ति का चैन किया जाना और उसके सुझाओ चैन किया गया उसने सुझाओ दिया जिसे कोई भी सब्वे समाज स्विकार नहीं कर सकता परंतु उसका सुझाओ माना गया और किर्यान विती भी हुई जिससे राजपुती, गोरव की चमक, आभा और प्रतिभा की रोशनी धुमिल हुई पिंडारी सरदार अमेर खाप पिंडारी की ये हिम्मत नहीं हुई कि महरणा मेवाड को सीधे जाकर ऐसा कायरणा प्रस्ताव दे सकें अतय महरणा मेवाड के विश्वस्त सरदार चूडावन अजीत सिंग के माध्यम से कहा गया कि महरणा जी ये किसी भी राजवन्स में राजकुमारी जी की वर्तमान परिस्तिते में शादी की जाती है तो इसके गंभीर परिणाम उठाने पड़ेंगे भैंकर युद्ध होगा मार काट मचेगी क्रोद्वे नफरत की ऐसी भैंकर आग लगेगी जिसकी लप्टें मेवार तक पहुँचेंगी हाज़ारों बीगुणा लोग मारे जाएंगी अत्य कुछ इत्यासकारों के कहने पर इसकी विषय में लेकर राजकुमारी जी ने निरपराद लोगों को मृत्य की विभीशिका से बचाने के लिए श्वयम ही विष्पान कर अपने प्राण थ्याग दिये जबकि कुछ इत्यासकार लिखते हैं कि उनको जहर दिया गया था इस प्रकार दो राजवन्सु की लड़ाई के बेच मात्र सोल वर्ची राजकुमारी जी कृष्णा को अपने प्राणों के आहुती देने पड़े धन्यवाद सातियों यदि आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें और नीचे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट करें ताकि मैं आने वाली वीडियोज में विश्वस्तु की कुणता में सुधार कर शकूँ बन्यों